फाइनली Brazil की सरकार ने एप्पल iPhone fourteen के ऊपर अपने देश में पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा दिया है। तो आइए जानते हैं iPhone fourteen में ऐसा क्या है जो इससे Ban करना पड़ा। अब देखिए, आईफोन वालों की सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि वो अपने फोन के साथ चार्जर नहीं देते। इसी बात को लेकर Brazil सरकार ने अलग ही तरीके से दिमाग लगा के आईफोन को Ban कर दिया है। तो दरअसल बात यह है, हाल ही में एप्पल ने अपने न्यू iPhone fourteen और फोर्टीन प्रो को इंट्रोड्यूस किया था, लेकिन भैया उसके एक दिन पहले ही Brazil ने यह कहकर सेल्स पर रोक लगा दिया कि आईफोन एक टोटली incomplete product है क्योंकि यह चार्जर नहीं देते। अब देखिए, एप्पल का कहना है कि हम अपने फोन के साथ चार्जर इसलिए नहीं देते क्योंकि चार्जर नहीं देने से एनवायरनमेंट के लिए फायदेमंद रहेगा, क्योंकि इससे बॉक्स का साइज छोटा हो जाएगा जिससे प्लास्टिक कम यूज होगा। लेकिन यहाँ मजे की बात तो ये है कि अलग से जो चार्जर आता है उसमें ज्यादा पैकेजिंग लगती है। इसी कारण Brazil इस पर एक्शन लेते हुए आईफोन ट्वेल्व से लेकर iPhone fourteen तक जिसमें चार्जर नहीं आते हैं उन सब पर Ban लगा दिया है और कहा है कि मोबाइल के साथ चार्जर को देना हर एक कंपनी की जिम्मेदारी है और Like और सब्सक्राइब करना भी आपकी ही जिम्मेदारी है।